हेलो दोस्तो वेलकम टू माई चैनल तो आज मैं आप लोग को यूट्यूब हिस्ट्री मतलब यूट्यूब सार्चिस्टी और यूट्यूब वाचिस्ट्री को कैसे पॉस करते हैं वो मैं बहुत ही आसनी से दिखाने वाला हूँ तो इसमें जस्ट दो तीनी स्टेप से इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना है ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो जाए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है तो सबसे पहले आप लोग को यूट्यूब आप ओपन कर लेना है तो यूट्यूब ओपन होने के बाद उपर right hand side corner पे आपका profile का जो logo दिख रहा है इसमें आप लोग को click करना है तो अभी इस page में आने के बाद देखिए इधर नीचे setting पोल के एक option दिख रहा है इसमें आप लोग को अभी जाना है तो अभी इस page में देखिए manage all history बोल के जो एक option दिख रहा है इसमें आप लोग को next click करना है तो देखिए इधर ऐसा type का एक page आएगा यहाँ पर आप लोग को उपर देखिए control board के एक option दिख रहा है इसमें आप लोग को click करना है तो यहाँ पर आने के बाद देखिए नीचे sub settings के अंदर पे दो options टिक किया हुआ है एक हे include the YouTube videos you watch and include your searches on YouTube मतलब इधर watch history and search history डोनों ही टिक किया हुआ है अभी आप लोग को simply turn off करके जो एक option दिख रहा है इसमें आप लोग को अभी click करना है तो इधर देखिए pause YouTube history बोलके एक page आया है इधर आप लोग को simply नीचे जो pause बोलके एक option दिख रहा है इसमें आप लोग को click कर देना है तो आभी देखिए इधर दिखार आया है setting is off not saving new YouTube history मतलब YouTube में आभी next watch history and search history कोई भी history save नहीं होगा आभी आप लोग को simply नीचे got it पे click कर देना है तो आपका YouTube history आभी pause हो गया है तो यह था आज का वीडियो दोस्तों वीडियो कैसे लगा कोमेंट में जरूर बताना वीडियो अगर आच्छे लगा है तो वीडियो को जरूर एक like करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और पास में आए बेल नोटिफिकेशन को भी all कर देना ताकि आने वाला सारा वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुँच जाएं थैंक्यू दोस्तों